दस परसेंट पंद्रह पड़ेगा। लड़के लड़कियां दोनों के लिए मैं ये रूटीन बता रहा हूं। बहुत लोगों का काला होता है, यहाँ का नहीं होता है। तो यहाँ पे ये नकल्स एरिया पे अगर आपको बहुत ज्यादा काला, एक साल दो साल से है, तो ये Pigmentation है दोस्तों, ये tanning नहीं है। हाथों का कालापन या फिर बॉडी में कहीं कालापन है, पैरों में कालापन है, उसको रिमूव करने के लिए आपको सबसे पहले इस रूटीन को फॉलो करना है, डिलीजेंटली फॉलो करना है, एवरी डे फॉलो करना है। ये बॉडी Pigmentation को रिमूव करने के लिए है, करेक्ट। नंबर वन पॉइंट है, आपको यूज करना है एक Glycolic acid toner. जैसे आपने डी टेन में यूज किया वैसे ही आप The Ordinary या Minimalist का Glycolic acid toner seven percent या एट परसेंट खरीद लीजिए मार्केट से, और उसको नहाने के बाद अपने पूरे बॉडी पे इस तरह से लगा लीजिए, फैला के मसाज कर लीजिए काइंड ऑफ, ठीक है। इसको दो मिनट तक, पांच मिनट तक रहने दीजिए। उसके बाद आपको धोना नहीं है Glycolic acid toner, आपको इसी के ऊपर लगाना है विटामिन सी सीरम। यस, जो सीरम आप अपने फेस पे लगाते हैं ना विटामिन सी सीरम, वही सीरम को आपको अपने बॉडी पे लगाना है। दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, पांच परसेंट नहीं। बॉडी है, थिकर है स्किन, इसीलिए आपको थोड़ा higher concentration of vitamin C use करना पड़ेगा, लेकिन आपको यूज करना है एवरी डे। I understand कि विटामिन सी का जो बॉटल होता है वो बहुत छोटा सा होता है और फेस पे वो चल जाता है महीने दर महीने, बट अगर बॉडी पे लगाते हैं तो वो ज्यादा खर्चा होगा। लेकिन गाइस दोस्तों, आपको इतना इन्वेस्टमेंट तो करना पड़ेगा। लड़के लड़कियां दोनों के लिए मैं ये रूटीन बता रहा हूं, तो प्लीज अगर आपको हाथ का स्किन, यहाँ का स्किन बहुत लोगों का काला होता है, यहाँ का नहीं होता है, तो यहाँ पे ये नकल्स एरिया पे अगर आपको बहुत ज्यादा कालापन है तो विटामिन सी सीरम लगाना स्टार्ट करिए after glycolic acid toner every day. सुबह भी लगाइए और शाम को भी लगाइए। उसके बाद आपको लगाना है एक A H A B H A body lotion. ये विश केयर का आता है, ये Derma co का आता है, ये Dr Seth का भी आता है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, लेकिन A H A plus B H A body lotion होना चाहिए उसमें। अब अगर आप बाहर जा रहे हैं तो आप sunscreen लगाएंगे। अगर आप sunscreen नहीं लगा पा रहे तो sunscreen लोशन लगाएंगे, लेकिन आपको sunscreen जरूर लगाना है ऑन द एक्सपोज्ड पार्ट्स। आप कभी भी ये एरिया को विदाउट sunscreen नहीं निकलेंगे। यहां आपको लगाना ही लगाना है, यहां आपको लगाना ही लगाना है, बिकॉज ये पार्ट सबसे ज्यादा खराब होते हैं, टैन होता है, पिगमेंटेड होता है, आपको पता नहीं चलता है। इस प्रोसेस को जो मैंने आपको बताया एवरी डे करना ही करना है। अगर आपको Pigmentation से मुक्ति पाना है, फेस का स्किन आपका नेक के स्किन के साथ, आपका हैंड के स्किन के साथ मैच करे, तो गाइज ये करना ही करना पड़ेगा आपको। Pigmentation इतनी आसानी से नहीं जाता है, ये कोई टैन नहीं है, ये Pigmentation हो गया है आपके स्किन को, जो बहुत मुश्किल से जाएगा, कम से कम तीन महीने लगेंगे। Tanning होता तो एक हफ्ता डेढ़ हफ्ता में चला जाता, लेकिन क्योंकि Pigmentation है तो इस रूटीन को प्लीज आप तीन महीने फॉलो करके देखिए, आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा। हाँ, विटामिन सी थोड़ा सा महंगा पड़ जाएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट तो आपको करना पड़ेगा दोस्तों।
ये हो गया आपका Body Pigmentation Removal का रूटीन। अब बात करेंगे फेस का पिगमेंटेशन को कैसे कम करें। फेस में बहुत ज्यादा पिगमेंटेशन होता है बिकॉज हम sunscreen लगाते ही नहीं है। हम सोचते हैं कि यार हम तो 20 साल के हैं, 25 साल के हैं, तो कुछ नहीं है, कुछ नहीं लगाने की जरूरत है। इसी टाइम पे अगर आपने देखभाल कर लिया होता ना, sunscreen लगा लिया होता ना, जब आप 30, 35, 40, 50 के होंगे ना तो आपका स्किन ग्लो करेगा। फेस वॉश सुबह के टाइम पे और रात के टाइम पे डबल क्लेंस करना है। फेस वॉश आपने यूज किया, उसके बाद आपको यूज करना है glycolic acid toner. Minimalist Ordinary same toner जो आप बॉडी में यूज कर रहे हैं वही टोनर को आपको अपने फेस पे लगाना है, बट हफ्ते में 4 दिन लगाइएगा, उससे ज्यादा नहीं लगाइएगा। अगर सुबह आप बाहर जा रहे हैं तो Glycolic acid toner को मत लगाइए, रात को लगाइए, बट एक बार आपको Glycolic acid toner लगाना ही है। उसके बाद आपको लगाना है vitamin C. Vitamin C serum आपके स्किन को लाइटन अप करता है, आपके स्किन को ऑक्सीडाइज होने से बचाता है, मेलानिन प्रोडक्शन को कम करता है, इसीलिए आपका चेहरा ब्राइटर होता है अगर आप विटामिन सी सीरम लगाएंगे। विटामिन सी सीरम के बाद आप अपना sunscreen लगा सकते हैं अगर आप बाहर जा रहे हैं तो। सुबह के टाइम पे मिनरल बेस्ड sunscreen आपको लगाना है आफ्टर यूजिंग विटामिन सी। रात को सोने के टाइम पे आपको डबल क्लेंस करना है, फिर आपको यूज करना है Glycolic acid toner, फिर आपको यूज करना है विटामिन सी, देन आपको यूज करना है kojic acid and then sleep. This should be your night skin care routine for face pigmentation removal. बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मैं बहुत मेहनत से ये सारे वीडियोस बनाता हूं और मैं चाहता हूं कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंटली रूटीन्स को नहीं फॉलो करेंगे तो कभी नहीं होगा। लड़के लड़कियां दोनों इस प्रॉब्लम से जूझते हैं, लेकिन काम किसी को नहीं करना। भैया कोई घरेलू नुस्खे बता दो, मेरे पास बजट नहीं है। आपको रेस्टोरेंट में जाके खाना खाने का बजट है आपके पास दोस्तों के साथ, आप वहां इन्वेस्ट कर लेंगे, लेकिन यहां पे जहां पे आपका स्किन ठीक हो सकता है वहां पे नहीं करेंगे। दोस्तों मैं आप लोगों से विनती करता हूं, आप प्लीज रूटीन्स फॉलो करिए डिलिजेंटली, आपको फायदा दिखेगा। मैं फिर भी एक बार बोल दे रहा हूं, ये होगा आपका Body Pigmentation को रिमूव करने का रूटीन, ये होगा आपका फेस के पिगमेंटेशन को रिमूव करने का रूटीन। ये दोनों रूटीन्स फॉलो करिए अगर आपको Body Pigmentation या फिर Face Pigmentation है। अगर आपको टैनिंग है तो आप पहले वाला वीडियो देख लीजिए, लेकिन अगर आपको Body Pigmentation है जो बिल्कुल नहीं जा रहा है, कुछ भी कर लिया आपने और सालों साल से है, ऐसा नहीं कि यहाँ पे नेक के रीजन में अभी अभी आपको टैनिंग पिया है, टैनिंग पड़ा है, ये सालों साल से है आपको, 6 महीना, 1 साल, 2 साल से है, तो ये पिगमेंटेशन है दोस्तों, ये टैनिंग नहीं है। यू हैव टू अंडरस्टैंड, आपने बहुत खराब किया है आपके स्किन को।
तो चलिए, वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा ऐसे बोलते बोलते, लेकिन मैं चाहता हूं आप सब ये रूटीन्स को फॉलो करिए और मुझे अपना दोस्त मानिए दोस्तों। मैं यहां आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आया हूं। कमेंट कर दीजिएगा कोई भी क्वेरी हो, 24 टू 48 आवर्स के अंदर मैं रिप्लाई कर देता हूं, राइट। चलिए मिलता हूं आप सबसे ऐसे ही एक दमदार वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और हाँ, अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। चलो बाय बाय।